आप पंडित जी हो ना? नहीं बेटा मैं पंडित नहीं हूँ लगता है आप खलत जगह आ गया हो यह गलत जगह है? नहीं जगह है तो सही है आप खलती से आ गया हो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या है फिर? यह मस्जिद है अल्ला का दर्बार है यहां क्य होता है जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हो वैसे ही मस्जिद में अल्ला की अबादत करते है आप कौन हो मैं यहां का मौलवी हूँ मौलवी मतलब जैसे मंदिर में पंडित होते हैं वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं तो आप दोने सीम हो हां मतलब एक तरीके से कह सकते हैं? आज मेरे दादे जी की बरसी है, आप प्लीज ए खाना का लीजे. मैं क्यों? क्यों क्या मुझ्जित के पंडेत हो न? नहीं बिटा, ये खाना मेरे लिए नहीं है. पता है, ये खाना दादा जी के लिए है. आप ये खाना इधर खाओगे, उन्हें वाब बटर्चिकन मिलेगा. उन्हें एक साल से कुछ नहीं खाया. अब प्लीज ये खाना का लीजे. पेटा, तुम मंदिर क्यों नहीं चले जाते हैं? मैं गया था, मैंने बोट ढूंड़ा, मां कोई भी नहीं था. पेटा, जो काम पंडित कर सकता है, वो मौलवी नहीं कर सकता. अभी आप इने तो कहा, क्या आप दोनों सेम हो. खाना ही तो खाना है, इसमें लड़्डू भी है. अर्या, बात समझ क्यों नहीं रहे हो? पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग हैं. आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं? फर्ज करो, मैंने खा लिया. फिर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो. आप क्या पंडित जी से कम पावर्फुल हो? तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता, यहां नहीं. क्यों? मंदर और मजजित में क्या फरक है? तुम किस भगवान को मानते हो? शिव जी. तो शिव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं ना? यहीं फरक भगवान और अल्ला हमें है. लेकिन मंमी क्यती है? कि सारे भगवान से हमें? वैसे अल्ला कितने है? अल्ला तो एकी है बिटा तो आप इतने शौर के सो कि बागवान और अल्ला से हमी है जैसे मेरा नाम राहुल है मम्मे मेरे को टिककू बुलाती है पापा मेरे को रौकी बुलाते है मेरे दोस मेरे को राहु बुलाते है लेकिन होतों में ही कि राहुल वैसे ही शिर्गी, अल्ला, हनुमान, सब सीम ही है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते है अल्ला से मस्जिद में मिलते है नहीं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते है इस सड़क पे, मॉल में, सबजी बजार में, मंदर में भी हाँ भाईया तो फिर मर्शुद मैं भवान क्यों नहीं मल सकते वैसे अगर मैं अल्ला से कुछ मांगना चाहू क्या वो मेरी बात सुनेंगे बिल्कुल सुनेगे तो अगर अल्ला मेरी बात सुनने को तयार है तो आप क्यों नहीं सुन रहे कौन से लट्डू है? मेरे दादाजी गिया मेचे लट्डू से लट्डू से लट्डू कलके है और ये दक्षना नहीं बेटा, ये किसी घरीब को दे दे न ओके, बाए उम्र जैनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भोली आखों में दिखाई मेरे दिलों में दादेरों का निशा हो अर नजर में बश्रे में ओला ते आही दुपा हो पीश्मर अर्दा तेरों हाँ हलो, हाँ पूजा, मैं पंद्रा बीस मिनट लेट हो जाओगी तुम पेशन को सलाइं चड़ा दो, मैं भी आती हो